हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सभी को मेरा नमस्कार, राधे राधे। जैसा कि आपको पता है कि 10 मई को अक्षय तृतीया, जिसे अक्षय तृतीया भी कहा जाता है, उस दिन लड्डू गोपाल की सेवा हमें कैसे करनी है, या फिर हमारे घर में बिहारी जी हैं या लड्डू गोपाल, तो उनकी सेवा कैसे करनी है पूरे दिन। तो देखिए, सबसे पहले हम जब उन्हें सुबह जगाएंगे तो उन्हें हम थोड़ा सा पानी पिलाएंगे। पानी पिलाने के बाद जब हम उन्हें स्नान कराएंगे तो देखिए, स्नान अक्षय तृतीया वाले दिन चंदन का विशेष महत्व होता है। तो चंदन का स्वास्तिक बनाकर हम उन्हें स्नान कराएंगे। देखिए, कच्चे दूध से कराएं, पंचामृत से स्नान कराएं, चंदन से स्नान कराएं, फूल पत्ती डालकर स्नान कराएं, आप जैसे चाहें स्नान कराएं। अक्षय तृतीया वाले दिन विभिन्न प्रकार के तरीके से स्नान कराया जाता है। तो देखिए, यहाँ मैंने चंदन से स्वास्तिक बनाया है। उसके बाद मैंने फूल पत्ती डाली है थोड़ी सी। उसके बाद मैंने अपने लड्डू गोपाल को यहाँ पर स्नान के लिए बैठा दिया है। तो पहले हम सादा जल से स्नान कराएंगे, चरणों पर डालेंगे सबसे पहले। उसके बाद देखिए, मैं कराऊंगी कच्चे दूध से स्नान। तो आप चाहें तो देखिए पंचामृत से, चंदन से, किसी से भी शहद से स्नान करा सकते हैं, या फिर आप किसी भी चीज़ से स्नान करा सकते हैं। मैं यहाँ कच्चे दूध से स्नान करा रही हूँ क्योंकि अक्षय तृतीया बहुत बड़ा दिन है, तो यहाँ आज मैं सादा स्नान नहीं कराऊंगी। तो यहाँ कच्चे दूध से स्नान कराने के बाद मैं करा रही हूँ फिर से सादा जल से स्नान। तो देखिए, यहाँ मैं अपने लड्डू गोपाल को अच्छे से पोंछ लूँगी। तो अक्षय तृतीया वाले दिन चंदन के लड्डू का और चंदन के श्रृंगार का, सत्तू के भोग का विशेष महत्व होता है। तो चंदन का लड्डू कैसे बनाया जाता है उसका वीडियो मैंने चैनल पर डाल दिया है। तो यहाँ देखिए, मैं चौकी लगाऊंगी क्योंकि चंदन का श्रृंगार होता है तो हम केवल चौकी पे बैठाएंगे। आप चाहें तो कच्छू पहना सकते हैं। अगर आप पूरे शरीर पर चंदन नहीं लगाना चाहते तो आप येलो कलर की पोशाक पहना लें, लेकिन मैं पूरे शरीर पर चंदन लगाऊंगी। यहाँ मैंने चंदन घोल लिया है। तो देखिए, चंदन में मैंने यहाँ इत्र और यहाँ मैंने थोड़ा सा कपूर मिला लिया, क्योंकि ठंडा होता है कपूर और यहाँ इत्र भी ठंडा होता है, इसलिए मैंने दोनों चीज़ें मिलाकर ही चंदन को घोला है। थोड़ा सा मैंने इसमें गुलाब जल और थोड़ा सा यमुना जल मिला के पांच चीज़ों से मैंने इस चंदन को तैयार किया है। तो देखिए, ऐसे ब्रश की सहायता से हमें लड्डू गोपाल के पूरे शरीर पर लगाना है। अगर आप पूरे शरीर पर नहीं लगा रहे हैं, केवल चेहरे पर लगा रहे हैं, तो आप चेहरे पर लगा सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पहले मैं पूरे शरीर पर लड्डू गोपाल के चंदन लगा लूँगी। और देखिए, चंद बहुत से लोग तो चंद केवल चंदन श्रृंगार करते हैं, कुछ लोग चंदन के ऊपर फूलों की ज्वेलरी का श्रृंगार करते हैं, कुछ लोग चंदन के ऊपर जो ज्वेलरी पहनाते हैं उसी का श्रृंगार करते हैं। तो जैसा आपको अच्छा लगे वैसा आप कर सकती हैं। देखिए, मुझे जो अच्छा लग रहा है वो मैं कर रही हूँ। तो यहाँ देखिए, मैंने अच्छे से यहाँ पर लड्डू गोपाल को चंदन लगा दिया है। तो अब मैं इसे पाँच मिनट सूखने दूँगी। तो यहाँ मैं थोड़े से होठों को साफ़ कर दूँगी।
और थोड़ी सी लड्डू गोपाल की आईब्रो जब हम लगाते हैं तो थोड़ा सा लग जाता है। तो यहाँ मैंने साफ़ कर लिया है, अब मैं थोड़ा सा सूखने दूँगी। उसके बाद देखिए आप रोली घोल सकती हैं, रोली घोल लें, रोली नहीं तो आप फैब्रिक कलर भी ले सकती हैं या बच्चों के कलर आते हैं वो भी ले सकती हैं। तो देखिए यहाँ मैंने कलर ले लिए हैं। तो यहाँ मैं तिलक बना रही हूँ। तिलक के बाद देखिए जैसे अगर आप बिंदी लगाना चाहते हैं आप बिंदी लगा सकते हैं, केवल रेड लगा सकती हैं, रेड और वाइट भी लगा सकती हैं। चंदन पत्रावली करती हैं तो आप ग्रीन कलर भी लगा सकती हैं। तो यहाँ मैं रेड कलर की लगाऊंगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने रेड कलर की बिंदी और तिलक लगा दिया है। तो यहाँ पर हम थोड़े से, अगर आप ज्वेलरी नहीं पहना रहे हैं तो आप गले पर हार वगैरह सब बना दें, लेकिन मैं यहाँ ज्वेलरी पहनाऊंगी क्योंकि ज्वेलरी से बहुत अच्छा रूप आता है, इसलिए मैं केवल हाथों पे बाजूबंद और नीचे हाथों पर थोड़ा थोड़ा सा बना दूंगी। तो यहाँ देखिए छोटी छोटी सी बिंदी मैंने बना दी है और चरणों पर बनाते हैं। और देखिए चंदन श्रृंगार के बाद आप लड्डू गोपाल को अक्षय तृतीया के दिन पायल का विशेष महत्व होता है। मैं वीडियो उसकी भी डालूंगी कि तुलसी की पायल कैसे बनाएं। अक्षय तृतीया पे आप अपने लड्डू गोपाल को पायल अवश्य पहनाएं। तो यहाँ देखिए मैंने एक गले में सेट पहना दिया है लड्डू गोपाल को। इसके बाद देखिए यहाँ मैंने मुकुट लगा दिया है। मुकुट में मोर पंख ज़रूर लगाएं क्योंकि कान्हा जी को, बिहारी जी को मोर पंख विशेष प्रिय है और यह बहुत बड़ा ही दिन है, तो हमें मोर पंख ज़रूर लगाना है। तो यहाँ देखिए मैं कंगन पहना दूँगी। आप चाहें तो कच्छू भी पहना सकती हैं, लेकिन लड्डू गोपाल बाल स्वरूप है तो मैंने इसी तरीके से तैयार किया है। देखिए यहाँ मेरे लड्डू गोपाल तैयार हो गए। अब आप खुद देखकर बताइए कि ये कितने प्यारे लग रहे हैं, इसलिए मैंने इस तरीके से इनका श्रृंगार किया है। ऊपर से इस तरीके से हम फूल माला पहना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक गेंदे के फूल की माला ले ली है जो मैंने ऊपर से अपने लड्डू गोपाल को पहना दी है। इसके बाद आज के दिन भोग क्या लगना है, तो देखिए यहाँ हम आज के दिन शरबत, जितनी भी ठंडी चीज़ें हैं, शरबत का भोग लगा सकते हैं। मैंने शरबत बनाया है। सत्तू का भोग ज़रूर लगाना है, बाज़ार में सत्तू मिलता है और सत्तू का भोग आपको ज़रूर लगाना है क्योंकि आज के दिन सत्तू का विशेष महत्व होता है। तो आप तुलसी पत्ता डाल के सत्तू का भोग ज़रूर लगाएं और शरबत का लगाएं, खरबूजे का लगाएं, खीरे का लगाएं, तरबूजे का लगाएं और लस्सी का लगाएं। जितनी भी ठंडी चीज़ें, ठंडी ठंडी चीज़ों का आपको लड्डू गोपाल का भोग लगाना है। और देखिए एक गिलास में मैंने छोटी गिलासिया में लड्डू गोपाल की मैं जल रख दिया है, तो आपको जल रखना है। तो देखिए यहाँ सारा भोग रखने के बाद भोग हमें, मैंने आपको बताया सारी ठंडी चीज़ों का, लेकिन हमें सत्तू का भोग ज़रूर लगाना है क्योंकि सत्तू के भोग का ही महत्व अक्षय तृतीया वाले दिन होता है। तो यहाँ भोग लगाने के बाद हम प्रेम पूर्वक आरती करेंगे। तो यहाँ मैं कर रही हूँ लड्डू गोपाल जी की प्रेम पूर्वक आरती। अच्छे से हम आरती करेंगे।
तो यहाँ हो गई है मेरी आरती। तो देखिए यहाँ आरती होने के बाद देखिए हमने अपने लड्डू गोपाल का भोग लगा दिया। भोग आप रखे रहने दीजिए, यहाँ मैंने भोग उनके पास थोड़ी देर रखे रहने दूंगी। उसके बाद देखिए जब शाम हो जाती है तो शाम को जब आप आरती करेंगे, भोग लगाएंगे तो चंदन इस तरीके से पूरे दिन लगा रहता है। अक्षय तृतीया वाले दिन तो शाम तक आप लगे रहने दें। शाम को जब आप आरती करें, जब आप लड्डू गोपाल को सुलाएं, तो लड्डू गोपाल को जब हम शाम को सुलाएंगे तो हमें चंदन को इस तरीके से लगा के नहीं सुलाना है, क्योंकि देखिए कोई भी चीज़ हम शरीर पर लगा के सोएंगे तो अच्छे से नहीं सो पाएंगे। तो इस तरीके से हमें लड्डू गोपाल को भी नहीं सुलाना है। तो देखिए सबसे पहले हम सारा भोग हटा लेंगे लड्डू गोपाल के आगे से। तो भोग तो आप दो घंटे बाद भी हटा सकते हैं और हो सकता है उस दिन कहते हैं कि काफ़ी देर रखा जाता है तो आप शाम तक भी रख सकते हैं। तो देखिए इसके बाद हम माला भी हटा लेंगे, ज्वेलरी भी उतार देंगे, क्योंकि देखिए ये सब पहन के तो लड्डू गोपाल सो नहीं सकते हैं, बाल स्वरूप हैं, उन्हें परेशानी होगी। तो यहाँ हम ज्वेलरी और सब कुछ उतार लेंगे। उसके बाद देखिए जो लड्डू गोपाल की हमने चंदन लगाया उसका हमें क्या करना है। देखिए ये भगवान के लगाया है तो इस तरीके से हमें नहीं कर सकते इसे, तो ऐसे पानी लगा लेंगे हम लड्डू गोपाल के ऊपर, या फिर आप गुलाब जल ले लें। गुलाब जल लगा लगा के देखिए ऐसे एक उंगली की सहायता से आप इस तरीके से एक कटोरी में सारा उतार लें, जैसे मैं उतार रही हूँ, क्योंकि इस पानी में बह के इसे इस तरीके से नहीं कर सकते, क्योंकि ये हमारे प्रभु के लग चुका है तो ये प्रसादी बन चुका है। तो हम इस तरीके से इस चंदन को उतार लेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने चंदन उतार लिया है सारा, तो मैं पूरा चंदन उतार लूँगी। इस कटोरी में पूरा चंदन उतारने के बाद इस चंदन का देखिए उतर गया। इस चंदन का क्या करना है, इस चंदन को आप डेली तिलक लगा सकते हैं जब तक इसमें चंदन रहे। आप रोज़ तिलक लगाएं, भगवान की प्रसादी आप रोज़ तिलक लगा सकती हैं पूजा के बाद। अब इसके बाद देखिए शाम को अक्षय तृतीया वाले दिन आपको लड्डू गोपाल को स्नान ज़रूर कराना है, क्योंकि भाई वो ऐसे नहीं सो सकते हैं, हम भी नहीं सो सकते हैं, तो आप ज़रूर स्नान कराएं चंदन श्रृंगार उतारने के बाद। तो यहाँ देखिए मैं अच्छे से स्नान कराऊंगी। तो यहाँ हम लड्डू गोपाल को अच्छे से स्नान करा लेंगे। स्नान कराने के बाद देखिए मैंने यहाँ इनको फिर से टॉवल में पोंछ लिया है। देखिए अक्षय तृतीया वाले दिन विशेष सेवाएं होती हैं। मैंने वहाँ चंदन में इत्र मिला लिया था, लेकिन देखिए यहाँ पर मैं शाम के समय अब ये सोएंगे, क्योंकि सोएंगे तो इसलिए मैं इनकी इत्र से मालिश करूँगी। तो यहाँ मैं इत्र सेवा दूँगी। तो हम लगाएंगे अपने लड्डू गोपाल के इत्र। और देखिए रात को लड्डू गोपाल को बहुत ही हल्के से कपड़े पहनाएं, क्योंकि देखिए जब हम सुलाते हैं या हम खुद सोते हैं तो बहुत ही हल्के से कपड़े पहनते हैं। तो इत्र की मालिश कर कर जैसे आप डेली सुलाते हैं, पूरे दिन लड्डू गोपाल थक भी गए होंगे, तो देखिए नहाने के बाद थोड़ी थकान उतर जाएगी। तो इत्र से इस तरीके से हल्के हाथ से आप मालिश कर दें। उसके बाद हल्का सा कोई कपड़ा पहना दें। तो मैं यहाँ एक हल्का सा छोटा सा कॉटन का नाइट सूट पहनाऊंगी, उसके बाद ही मैं लड्डू गोपाल को सुलाऊंगी। तो इस तरीके से अक्षय तृतीया पे पूरे दिन की दिनचर्या मैंने आपके साथ शेयर की है। अगर हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें।
राधे राधे। अक्षय तृतीया की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं।